हलो स्टुडेंट इससे पहले आपके पांस पुर्चन हो गए थे आपका छड़ा पुर्चन है कि अप्रिया से धात को तन हाइड्रोग्लोरीकम मतलब क्या होता है तन एक्सियल में डाला रहाता है कौन शी गएस निकलती है आरं के साथ सुर्फियीकमी रासानी करने की लिखेबके दो बाट है तो आपूहोगे कि अप्तिया से दात को तन हाड़ोग प्लोरी कमने में डाला जाएगा तो हाड़ोगर कैस निकले थी तो जातो है जो सकरीता सडी पढ़ाई थी उसमें हाड़ोगर से उपर दात में हैं वो अमने उसे हाड़ोगर मिस्थाफित करती ही और यह त्पवन है तो अधिक परिया से ना दोनी चाहिये तो क्या करती अमनों से क्या करथी अहां सस्टित करती की या आपको सक्रीता सडी प्लाइ जो hon antibiotा कर भाली काई माकला एलमुनियम का इसी में लिखनेंगे कि मन जन करके फेक दो कोई नहीं सिर्णा प्रभाकर है तीर धात में आपकी हारदुन से अधिक्लिया सीर है और यह अधिक्लिया करके हारदुन इस्ताफित करती हैं तो आपकी लिखेंगे कि अधिया सीर्धाद में अधिया सीर्धाद को तर्व हाइट्रोक्रोरीकम तर्व एक्सियल में डाला आता है में डाला जाता है तो हाइड्रोडन गास निकलती है अब क्रिया सीर्धाद को जनाला जाता है तो हैड्रोडुन गास निकलती है अब क्रहा है आइन के साथ the ऊक्थी प्रिया है यह यह इसके साथ क्लिए होगी तो पयिया को अब रही को बने उ क्योंगा और हट्रोगन यास निडिदेः तो चिज़ा आपर आता है कौन शी निकलती है हाड़ूंग गयास निकलती है इस धातों के बुर्थे वह आपके श्लिवस से कटम हो गये तिकेें एंचीय डी कुर्चन आपकों करा दे रखी कि अप्तिया से दाकों कर दो इसीन में डाला राता तो हाइडलम डाया निकलती है और आयर्ट की तर सल्फीरिकंड के साथ प्रिया हो दी क्या निकल लागा है यह आयर्ट भात रहे और यहापका तर सल्फीरिकंड एपिय शुफड बनेगा और आयोगर गैस निकल दाएगी दूसरा पुर्चन है जिन को आयोगर शेकेंड सल्फेड के लिन डालने पर क्या होता है इसकी स्थमी करती है अभी दो बताया था मंदन करके फेक दो तो जिन सक्रीता सड़ी में आयोगर से उपर आया तो जिन क्या करेगा निकल में होगे जींक को आरन सेकेंड सल्फेड के बिरियन में डालने पर जिर्क आरण शेकेंड सुफट से या जिर्क जिर्क को आरण सेकेंड सुफट से गलीपे डालने पर आरण विस्थापित हो रहता है आइसे निसकतो चाहें, आयरम विस्थापित हो जाता है, समी बढ़ क्या है यह जीनका है और यह आयरम शेकेंट सल्फेट है, जाता सक्रिता सड़ी में जीनका आयरम सोपारिस्तित है, इससे आयरम को इस्थापित कर देगा, जड़न असोफोर बनाएगा, जड़न असोफोर और एफी दहां को आपनी अलग हो जाएगी, यह जीनका है, यह आयरम शेकेंट सल्फेट है, क्योंकि आयरम थ्रड सल्फेट भी होता है, और इससे अफीन स्थापित कर देगा, यह जीनका सल्फेट बनाएगा, इसमें सेकेंट थर्ड नहीं लिखता है, चुकि जड़न पर दो ही प्रस होता, चन्न नहीं होता है, इसमें फेरस है तो दो फेरिक है तो तीन, आयरम कर देगा आप लोग कि जिन सक्रीता स्कड़ी में आयरम चे उपर आये, इसमें जिन क्या करेगा, आयरम सेकेंट सल्फेट के वहीर से आयरम को भी स्थापित कर देगा, ठीए, तो आपका कोर्शन है, निम्द पदोपत की परिमासा देगी है, खनीच, आयस्त और गये, इसस उसमें आयनिक योगी खड़ गया है, आयनिक उपके गोड़ हड़ गया है, किसी दिए उपने नहीं पड़ाये, अगर आप कमेंट्स को दर आप पूछोगे, तो आपको बता देगी, ठीए, लेकिन वह आपके 30% जो पूर्शुख अठा है, उसमें उतना भाग मूँ हड़ अगया कि, तो निफ्ड़ पनों की परिमासा देनी, खनिच खनिच क्या होते हैं, कि धात में, धात में वा उनके योगिक, वा उनके योगिक, प्रत्वी से हमें जिस रूप में प्रत्वी से, हमें, कि जिस रूप में प्राथ होते हैं धात्य वर्ण कर योगी प्रत्वी से ने जिस रूप में प्राथ होते हैं खनीच कराते हैं खनीच कहलाते हैं जय से जोन ने मिटर्ष नी पुढ़ाए दिए तो आपको बताया गया था लेकिन कोश्रि करवा है यह जी जैसे कापर पाई राइड कापर पाई राइड कापर पाई राइड क्ति इए शीयू फे एक्ष्ट्रिस का सूतर है ये कापरवा अफी का खनिच है अग्ला आएस, आएस क्या होते हैं? कि वे खनिच सभी आएस खनिच होते हैं लेकिन सभी खनिच आएस नहीं होते हैं कि वे खरिच जिन से धात में सरालता पुरुवक वा कम खर्चे से प्राप्त होती हैं कि आयस्क कहरते हैं जैसे कापर पायराइट कापर पायराइट कापर पायराइट सी यू अधिस्टू ब्राइट में कापर पाराइड कापर का प्रमुक आएस्क है कापर पाराइड कापर का प्रमुक आएस्क है अफी का आएस्क नहीं है क्योंकि जितनी अफिदाप मिलेंगे नहीं उससे जाला लाज़क लग जाएगी तो अफी का प्रमुक आएस्क नहीं है ठी गय क्या होता है कि आयस्क में प्रत्वी से प्राव आयस्क में मिट्टी कमा कंकड वपत्थर आदि की अस्दियां होती हैं जिन्हें गयन कहते हैं कि प्रत्वी से प्राव आयस्क में मिट्टी कमा कंकड वपत्थर आदि के सुधियां होती हैं जिन्हें आदि करते गयन